तो देखो आज का ये वीडियो होने वाला है बिगनर trader के लिए कि कैसे एक बिगनर trader stock market में जब कदम रखता है उसको क्या क्या चीज का प्रॉब्लम होता है, और अगर उसका अकाउंट साइज बहुत बड़ा नहीं है तो उसको जो रिजल्ट मिलने वाला है ना वो मैं बता सकता हूं कि क्या दिक्कत आएगा उसको। एंड अगर वो जो मैं आज इस वीडियो में रास्ता बताने वाला हूं इसको फॉलो करेगा तो जाहिर सा बात है उसका रिजल्ट एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट इंप्रूव हो जाएगा। और देखो बड़े trader के पास एक एज होता है, कैपिटल का एज, बट स्मॉल trader के पास उस चीज का एज नहीं होता। तो आप इंस्टाग्राम पे आप ऐसे स्क्रॉल करना, आपको दिखेगा कि एक रील में एक बंदा दो लाख का प्रॉफिट कमा रहा है। आप देखोगे तो पता चलेगा कि वो दस हजार का क्वांटिटी था, दस पॉइंट ही बढ़ा है, दस पॉइंट में ही दो लाख का प्रॉफिट उसको हो गया। वो उस ट्रेड में अगर एग्जिट भी करेगा ना तो भी प्रॉफिट में रहेगा। बट एक बिगिनर trader अगर उस टाइप का प्रॉफिट बुक करेगा तो वो लॉन्ग रन में कभी पैसा नहीं बना सकता। बट मैं आपको इस वीडियो में पूरा कंप्लीट गाइड देने वाला हूं, जिससे कि अगर आपका अकाउंट साइज छोटा है तो आप स्टॉक करो, Intraday करो, स्विंग ट्रेड करो, कैसे आपको अपना माइंडसेट रखना है कि आपको सही रिजल्ट मिले, क्या क्या टूल्स का यूज करना पड़ेगा। देखो कुछ चीजें थी पहले का टाइम में जो कि हार्ड था, बट आज का टाइम में ऑप्शन है आपके पास, तरीका है आपके पास। डेरिवेटिव वाला ऑप्शन नहीं बता रहा हूँ, विकल्प का बात कर रहा हूँ। आपके पास सारा चीज का व्यवस्था है। आज अगर मुझसे कोई पूछे कि trading करने का सबसे सही टाइम कौन चल रहा है, trader बनने के लिए सबसे इजी समय कब था, तो मैं बोलूंगा कि trading का जो सबसे इजी समय है ना वो अभी चल रहा है। आज से पहले कभी भी आप trading करते, चाहे आप उन्नीस सौ पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ, दो हजार दस, बीस, हर समय नए नए टाइप के चैलेंजेस थे। बट आज एक बिगिनर trader के लिए रास्ता बहुत ज्यादा आसान हो गया। पहले इतना आसान नहीं था रास्ता। पूछोगे कैसे? देखो अभी मैंने खोला अपना ब्रोकर का चार्ट, ठीक है, एम स्टॉक बाय मिराई एसेट। बहुत बढ़िया ट्रस्टेड ब्रोकर है, क्योंकि मिराई एसेट का नाम आप लोगों ने सुना ही होगा। इनका बहुत बड़ा Mutual Fund भी है एंड ये एक बहुत ही लीडिंग मार्केट में ब्रोकर है जो कि बहुत टाइप के फीचर्स अपने प्लेटफॉर्म में प्रोवाइड कराते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो इंडाइसेस में कि आप इंडिया का तो निफ्टी banknifty, निफ्टी हंड्रेड, टू फिफ्टी सब चीज देख ही सकते हो, ग्लोबल मार्केट भी देख सकते हो। टॉप गेनर देखना है आपको, मान लो निफ्टी फिफ्टी का टॉप गेनर देखा, साथ में आप निफ्टी मिड कैप का टॉप गेनर टॉप लूजर देख रहे हो। यहाँ से भी बहुत सारा ट्रेड आपको मिलता है आइडिया, ठीक है, कि कहाँ पे ट्रेड लेना है, कहाँ पे एग्जिट करना है। बट प्रॉब्लम क्या हो जाता है ना, वो भी बताऊंगा आपको। मिड कैप का देख सकते हो, वीक्स देख सकते हो, लूजर वॉल्यूम किसमें ज्यादा है, फिफ्टी टू वीक, सारा कुछ ब्रोकर में ही दिख जाता है। सात तरह के जो है आपको यहाँ पे वॉच लिस्ट आपको मिलता है, जिसमें आप अपने अनुसार इसको एडजस्ट कर सकते हो। देखो बैक टू द टॉपिक में आपको बताता हूं कि प्रॉब्लम क्या होता है एक बिगनर बंदे को। ऑप्शन trading का एग्जांपल के साथ समझते हैं। मान लो एक बिगनर trader मार्केट में कदम रखा तो क्या लगता है उसके पास जीतने का संभावना कितना है मार्केट में, कुछ भी नहीं जानता, कोई एज नहीं है उसके पास। फिर भी आपको लगेगा कुछ भी अगर नहीं भी जाने तो मार्केट में फिफ्टी परसेंट चांस उसका है कि मार्केट में वो फिफ्टी परसेंट टाइम सही जाएगा, क्योंकि बाय डिफॉल्ट बाय और सेल ही करना, एक ना एक तो बढ़ेगा ही। ऐसा नहीं है। पूछो कैसे? मार्केट जीरो सम गेम नहीं है, सबसे पहले आपको समझना होगा। मार्केट माइनस सम गेम है। आप मार्केट में अगर सामने से पैसा लेके भी आ गए ना तो भी प्रॉफिटेबल नहीं हो पाओगे। प्रॉब्लम देखो क्या होता है, प्रॉब्लम जानना पहले इंपॉर्टेंट है, तभी आप सॉल्यूशन भी पता कर सकते हो। जैसे कि मैं अभी कितना चल रहा है मार्केट, फोर थ्री सेवन एट one, ये banknifty का प्राइस है। यहाँ पे निफ्टी banknifty दोनों दिखता है। अभी वॉच लिस्ट में मैंने फोर्टी फोर थाउजेंड लिखा, आपने सारा ऑप्शन आ गया कि पच्चीस मई का एक्सपायरी वाला। कॉल को भी मैं ऐड कर लेता हूँ, पुट को भी ऐड कर लेता हूँ। बहुत ईजी प्रोसेस है ऐड करने का। यहाँ देखो क्या प्राइस चल रहा है, दो सौ बाईस रुपीज। अभी जब मैं इस पे बाय पे क्लिक करूंगा ना तो आप देखोगे ये बिड आस्क करके कुछ चीज आ रहा है। इस चीज को एक बिगिनर trader समझ नहीं पाता। देखो उसको लगता है कि रिजल्ट क्यों नहीं मिल रहा है। आप सिर्फ यहाँ पे फोकस करते हो, आपको ये भी देखना होगा कि ये 233 है, 233 पॉइंट कुछ है, मतलब एक रुपीस का आपको हमेशा इसमें गैप दिखेगा। ये क्या है कि मार्केट में जब भी आप कुछ बाय करने जाते हो, मान लो सब्जी खरीदने गए आप सब्जी बाजार में, तो सामने वाला भी कमाने के लिए बेच रहा है, आप भी एक दो रुपये अपना बचाना चाहते हो, सीधा सा बात है, दोनों विन विन चाहता है अपना। तो वही चीज मार्केट में भी अप्लाई होता है कि कोई अपना माल अगर बेच रहा है वो चाहेगा बेस्ट रेट में बेचना, आप भी चाहोगे सस्ते से सस्ते रेट में खरीदना। और अगर आप ट्रेड करते हो तो मार्केट प्राइस में ट्रेड करना होगा, क्योंकि लिमिट में करोगे तो कभी कभी आपका ऑर्डर ही फील नहीं होगा एंड बढ़िया बढ़िया पोजीशन आपका माइनस में चला जाएगा। अब देखो दिक्कत क्या होता है कि यहाँ पे आपको दिख रहा है वन रुपीज का गैप, ठीक है। अब मान लो एक बिगिनर trader एक लॉट से ट्रेड करता है तो जब भी वो बाय करेगा तो उसको पचास रुपए चीजें महंगा पड़ेगी, और जब भी बेचेगा, मान लो 500 का प्रॉफिट देख के वो बेचा, उसको हमेशा 450 से 470 ही मिलेगा, कभी भी उसको 500 नहीं मिलेगा। ये मार्केट का रूल है, मार्केट ऐसे ही काम करता है। तो पहला तो बाय सेल करने में ही चला गया सौ रुपीज। अब मान लो आप 500 का प्रॉफिट बुक करोगे ना तो हाथ में आपका 400 आएगा स्लिपेज काट के, और जब 500 का लॉस बुक करोगे तो 600 का लॉस दिखेगा आपको स्लिपेज एडजस्ट करके। इस चीज को स्लिपेज बोला जाता है जब आप ट्रेड करते हो एक्टिवली। अब पहला तो बंदा का एज जो है वो स्लिपेज खा गया, प्रॉब्लम, ठीक है। दूसरा चीज क्या होता है ना कि एक बिगिनर trader के पास स्ट्रेटजी नहीं रहता, trading प्लान नहीं रहता, सिस्टम नहीं रहता है, विनिंग एज नहीं रहता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चीज को नेग्लेक्ट कर देते हैं बिगिनर trader कि वो सोचते हैं मार्केट में आऊंगा एंड पैसा कमा लूंगा, बट मार्केट आपको क्यों पैसा देगा? आपके पास एज क्या है? सौ बंदे ट्रेड करने आए हैं, जाहिर सा बात है, उसमें से कुछ कमाएंगे, बहुत सारे लूज करेंगे। आपके पास ऐसा क्या खास है जो उन लोगों के पास नहीं है, तभी तो आपको मार्केट पैसा देगा। तो ऐसे ही आपका फिफ्टी परसेंट से एज घट गया माइनस सम गेम में। दूसरा चीज, अब एक बिगनर बंदा फिर भी मान लो कि एज डेवलप कर लेता है कि मैं जब भी लॉस करूंगा छह सौ सात सौ लॉस करूंगा, और जब भी प्रॉफिट करूंगा नौ सौ से हजार रुपीज का प्रॉफिट मैं मार्केट में लूंगा, एंड मुझे दिख रहा है कि मैं दस में से छह बार विन करूंगा और चार बार मेरा स्टॉप लॉसेस जाएगा या फिर लूज करूंगा। बट दिक्कत क्या है, दो तीन ट्रेड डेली लेना होगा मुझे, बेसिक है। अब आप देखो ये एक बहुत तगड़ा रिजल्ट है, अगर कोई बिगनर trader ये भी फॉलो कर लेना तो वो सच बताता हूं प्रॉफिट में रहेगा। अब ये एक बहुत बड़ा विनिंग एज है। बड़े trader को अगर मिल जाए जिसके पास दस लाख, बीस लाख, पचास लाख, एक करोड़ का कैपिटल है, हेल अमाउंट ऑफ मनी इस चीज से वो बनाएंगे, बट एक बिगनर trader इस सेटअप में भी लूज कर देगा। पूछो कैसे, देखो क्या होगा। अब मान लो राहुल नाम का एक बंदा है, वो trading में उतरा, समझो प्रॉब्लम को, तीन ट्रेड लिया, नौ सौ से हजार रुपए का प्रॉफिट एक्चुअली में उन्होंने देखा, बट एग्जिट करेगा तो कितना मिलेगा, आठ सौ, क्योंकि स्लिपेज है मार्केट में, बीड आस्क चल रहा है। वही बंदा जब छह सौ सात सौ का लॉस करेगा तो वो लॉस स्लिपेज एडजस्ट होके एट हंड्रेड चला जाएगा। ये जाहिर सा बात है। अगर कोई बंदा एट हंड्रेड का प्रॉफिट कर रहा है और एट हंड्रेड का लॉस कर रहा है तो समझना कि वो एट हंड्रेड का प्रॉफिट नहीं किया था, वो हजार का प्रॉफिट किया था। और अगर कोई बंदा एट हंड्रेड का लॉस किया था वो छह सौ सात सौ का लॉस किया था, बट वो दिख रहा है एट हंड्रेड क्योंकि स्लिपेज है मार्केट में। अब ये दोनों चीज को एडजस्ट करने के बाद बारी आती है तीसरा सबसे बड़ा जो माइनस चीज है, taxes, brokerage, S T T, जीएसटी सारा चीज लेके। एक लॉट ट्रेड करने का कॉस्ट मैं मानता हूं सिक्सटी रुपीज, सीधा बात है। तीन ट्रेड बंदा ले रहा है, ओवर trading कभी कभी होता है, एक एक दिन में बीस बीस ट्रेड ले लेते हैं लोग, उसी दिन बर्बाद होते हैं। छोटा लॉसेस बर्डन नहीं होता है, छोटा लॉसेस आदमी को डराता नहीं है, बट चार पांच छोटा लॉसेस एक बहुत बड़ा लॉस बन जाता है ब्रोकरेज एडजस्ट करके। जब तीन ट्रेड वो लेंगे तो जाहिर सा बात है एक सौ अस्सी रुपीज तो खर्च ही पड़ जाएगा। और ये एक सौ अस्सी रुपीज आप प्रॉफिट करो या लॉस करो, दोनों दिन लगेगा आपको। गवर्नमेंट को तो पैसा देना ही होगा, ब्रोकर को तो पैसा देना ही पड़ता है। तो पता है क्या होता है, जिस दिन वो बंदा पैसा लेके आता है उस दिन उसके हाथ में सिक्स ट्वेंटी रुपीज आता है, जिस दिन पैसा उसको लॉस होता है उसके पैकेट से नाइन एट्टी रुपीज जाता है। बट अब उसके पास विनिंग एज तो है कि वो छह दिन जीतेगा, चार ही दिन लॉस करेगा, सिक्सटी परसेंट का विन रेशियो है। पर इसके बाद भी इतना बढ़िया सिस्टम, इतना बढ़िया एज होने के बाद भी पता है क्या होगा, ये चीज़ जब वो प्रॉफिट करेगा तो ऑल ओवर इतना मेहनत, इतना एफर्ट, इतना रिसर्च करने के बाद वो मार्केट से thirty seven hundred to almost three seven two zero rupees market से प्रॉफिटेबल ट्रेड में लेके आएगा। एंड सिर्फ चार दिन के लूजिंग ट्रेड में वो मार्केट को थर्टी नाइन टू हंड्रेड दे देगा, जो कि एडजस्ट करके माइनस टू हंड्रेड का लॉस होता है। अब यहां से आप लोगों का सवाल होता है कि साइकोलॉजी खराब हो जाता है। साइकोलॉजी इसीलिए खराब होता है क्योंकि पैकेट में पैसा नहीं आ पा रहा है। आप इतना बढ़िया सिस्टम, मैं बोलता हूं ये सिस्टम बहुत बढ़िया है, आपको लगेगा ना खराब, ये बहुत बढ़िया सिस्टम है। यही सिस्टम को जब आप बड़े लेवल पे ट्रेड करोगे तो आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलेगा, पर छोटे लेवल पे कैसे कमाना है अब देखो। मान लो यही चीज आज से बहुत पहले का टाइम में एक कॉन्सेप्ट था फुल टाइम ब्रोकर करके। उन लोगों का चार्जेस इतना ज्यादा होता था ना कि एक बिगिनर बंदा मार्केट में पैर ही नहीं रख सकता। आज का टाइम में रिटेलर कितना मार्केट में एंटर कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि एंट्री आसान हुआ है। आप हर्षद मेहता स्कैम 1992 ये सब वीडियोस देखोगे, इनका सीरीज देखोगे तो एक डीमेट अकाउंट भी बहुत बड़ा चीज होता था पहले के टाइम में, क्योंकि ब्रोकरेजेस बहुत ज्यादा थे, छोटे कैपिटल वालों लोगों के लिए कोई तो रास्ता ही नहीं था। पर अभी जैसे कि एम स्टॉक आप देख सकते हो, इनका एक प्लान आता है ट्रिपल नाइन का, ठीक है। अब ट्रिपल नाइन में आपका ब्रोकरेजेस जीरो हो जाता है, बट एक नॉमिनल फीस होता है जो कि ऑलमोस्ट हर ब्रोकर का होता है, वो होता है एएमसी, एनुअल मेंटेनेंस चार्ज। वो आपको पे करना पड़ेगा वन ट्वेंटी रुपीज पर क्वार्टर, या फिर आप इसको भी चाहो तो लाइफ टाइम फ्री कर सकते हो ट्रिपल नाइन का एक, एक बार में एएमसी पे करके। अदरवाइज अगर आप डेली एक्टिव ट्रेड नहीं करते तो वन फोर नाइन का एक प्लान है जिसके थ्रू आप delivery mutual fund and IPO में इन्वेस्ट कर सकते हो विदाउट एनी कॉस्ट। उसके बाद अगर ट्रेड करोगे तो ट्वेंटी रुपीज का चार्ज पड़ेगा, जीएसटी अलग से एप्लीकेबल है। अब मैं बताता हूं कि अगर आपका यही ब्रोकरेज जीरो होता तो चालीस, जो कि हम लोगों का माइनस दो सौ में थे हम लोग, अब तीन ट्रेड बंदा डेली ले रहा था, आपको ही पता है, तो तीन ट्रेड का कॉस्ट अगर मैं कैलकुलेट करके आपको बताऊं यहाँ पे देखो एक सौ बीस रुपए पर डे आपका चला गया, सात सौ बीस रुपए आपका इस चीज पे बच जाता, प्रॉफिट हो जाता आपका फोर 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 जीरो। यहाँ पे आपको चार सौ अस्सी रुपये सेव होता। तो यहाँ पे ये जब घट के आपको मिलेगा ना तो आपको मिलेगा थ्री फोर फोर जीरो हो जाता है। और इस चीज़ का आप जब डिफरेंस निकालोगे तो ये डिफरेंस निकलता है हज़ार रुपीज़ का। जिस लेवल पे बूस्ट करेगा यही हज़ार का प्रॉफिट आपका दो हज़ार भी बनेगा, यही दो हज़ार का प्रॉफिट आपका समय के साथ चार हज़ार बनेगा और यही एक लाख भी बनेगा। यह और यही दो सौ का लॉस आप मार्केट से फाइट कर करके सोचोगे कि दो सौ लॉस को break even break even break even जाऊंगा, फिर ये दो सौ का चार सौ होगा। क्यों? देखो आपको यही दो सौ का लॉस जो है ना, ये लॉस दो सौ का नहीं होता, ये कॉन्फिडेंस का लॉस हो जाता है मार्केट में। आपको मार्केट में जब आप सही करोगे, प्रॉफिटेबल रहोगे, तो आपका जो लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस है ना वो किस लेवल पे जाएगा आप सोच भी नहीं सकते हो। मैंने पिछले वीडियो में ही अपना ऑप्शन का जर्नी बताया था कि कैसे मैं मार्केट के फाइट से पैसा लेके आ जाता था बट ब्रोकर से हार जाता था। Stop losses is not only cost of doing business, जो स्लिपेज आपको कटता है जो मैंने बताया वो कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस है, S T T, G S T, taxes, यहाँ तक कि जो ब्रोकरेज है वो major cost of doing business है। तो अगर आप कोई बिजनेस करोगे तो आप चाहोगे कि नहीं कि उसका कॉस्टिंग जो है वो मिनिमम से मिनिमम हो। अब वैसे ही मैं बताता हूँ स्विंग trading वालों के लिए। देखो होता क्या है ना कि बंदे बहुत ज़्यादा ही रिस्क लेते हैं मार्केट में, क्योंकि उनको पता है कि उनका कैपिटल है एक लाख पचास हज़ार पच्चीस हज़ार। अब इसमें अगर वो स्विंग ट्रेड करेंगे तो कैसे सक्सीड करेंगे? अगर वो बीस हज़ार का स्टॉक लेते हैं और स्टॉक दो परसेंट बढ़ेगा तो देखा जाए तो उनको प्रॉफिट होगा मात्र फोर हंड्रेड रुपीज़ का। उसका एनालिसिस बढ़िया है, रिस्क रिवॉर्ड बढ़िया है, रिसर्च बढ़िया है, बट फंड जो है उसको रोक देता है बड़ा प्रॉफिट बनाने का। अब जो बहुत बड़े trader हैं उसके पास तो एक्सेस है, वो दस लाख का कैपिटल है, दस करोड़ का कैपिटल है, वो तो फ्यूचर में ट्रेड ले रहे हैं, उनको मिल जा रहा है फाइव एक्स का लीवरेज। तो वहां पे तो बात अलग है। अगर उनको पता है कि उनका स्टॉप लॉसेस कहाँ है, रिस्क कैसे मैनेज करना है, तो फ्यूचर में ट्रेड लेते हैं। लेकिन जो बिगनर बंदे हैं जिनके पास पैसा कम है, स्विंग ट्रेड में फंस जाते हैं कम कैपिटल के साथ। अब यही चीज़ अगर आप मान लो आज के टाइम में अगर आप बैंक में एफडी कराओगे ना अपना पैसा, सेवन पॉइंट फाइव परसेंट का आपको एफडी का इंटरेस्ट मिलता है। ये मेजर मेरा नोटिफिकेशन आते रहता है जीमेल वगैरह में, मेजरली हर बैंक में मेरा अकाउंट है। अब यहाँ पे अगर आप देखो जैसे कि बाय में लगाता हूं इसके ऑर्डर पे, अब यहाँ पे आपको देख रहा है कि ई मार्जिन करके लिखा हुआ चीज, अगर आपके पास एक लाख है आप बैंक में डालोगे सात परसेंट का आपको इंटरेस्ट मिलेगा। सीधा सा बात है। अगर वही इंटरेस्ट रेट पे आपको trading करने के लिए आपको फंड मिल जाए तो क्या दिक्कत है। अब मैंने आपको स्विंग trading स्ट्रेटजी में इतना पावरफुल स्ट्रेटजी बताया था अपना एक वीडियो में, जिसमें मैंने एक्साइड में आपको दोबारा एंट्री मिला, करीब फिफ्टीन परसेंट का रिटर्न मिला। अगर वही ट्रेड आप ई मार्जिन पे उठाओगे तो आपको मिलेगा फाइव एक्स का लीवरेज, ठीक है। अगर मैं अभी तीस हजार रुपीज है मेरे पास और मुझे दिख रहा है कि एशियन पेंट में ताबड़तोड़ एक एंट्री बनने वाला है, तो मैं कितना क्वांटिटी उठा पाऊंगा? दस क्वांटिटी। अब यही चीज लोगों को कर देता है डिमोटिवेट, क्योंकि दस क्वांटिटी में क्या ही प्रॉफिट मिलेगा। अगर पर स्टॉक सौ रुपीज बनेगा तो देखा जाए तो एक हजार रुपीज बनेगा। अब एनालिसिस इतना बड़ा कर लिया, एक बिगिनर trader बहुत ज्यादा ही रिसर्च किया है, बहुत ज्यादा ही सही ट्रेड फाइंड कर लिया, बट कैपिटल आड़े आएगा। अब इस कैपिटल को ग्रो कर पाना स्विंग ट्रेड में कितना हार्ड है आप सोच के देखो। तीस हजार के कैपिटल को आप पचास हजार बनाना स्विंग ट्रेड में आपको किस लेवल का एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परफॉर्मेंस करना होगा। बट अगर आप मान लो आपको जैसे कि यहाँ पे एम स्टॉक दे रहा है ई मार्जिन का फैसिलिटी, यहीं पे अगर यही दस स्टॉक आप लेने जाओगे, केवल और केवल आपको ई मार्जिन के थ्रू अगर लो तो इंस्टेड ऑफ थर्टी वन थाउजेंड आपको ये चीज़ मिलेगा सेवेंटी एट थाउजेंड रुपीज़ में। अब मान लो वही थर्टी थाउजेंड हमको यूज़ करना है तो कितना मैं स्टॉक ले सकता हूं? तो मैं ऑलमोस्ट 40 क्वांटिटी ले सकता हूं। तो यही जो मेरा हज़ार का प्रॉफिट था ये 4000 का प्रॉफिट बन जाएगा। तो 30,000 का कैपिटल यूज करके मैं अगर स्टॉप लॉसेस मैनेज करके सही ढंग से एंट्री कर लूं तो 4000 का प्रॉफिट बनता है। कितना कॉस्ट आएगा इसका ईयरली? इससे ज़्यादा तो बैंक आपको एफडी देता है आपका पैसा रखने पे। तो ये सारा फैसिलिटी का आप यूज कर सकते हो। बिगनर trader के लिए आज आपके पास ऐसा ऑप्शन अवेलेबल है, ऐसा विकल्प अवेलेबल है, इस चीज़ का फायदा आपको उठाना चाहिए। डिस्क्रिप्शन में एम स्टॉक का लिंक है। एम स्टॉक आपसे one time fee only triple nine charge कर रहा है, जिस या फिर आप इसको भी चाहो तो लाइफ टाइम फ्री कर सकते हो ट्रिपल नाइन का एक, एक बार में एएमसी पे करके, जिसके बाद आपके लिए Delivery फ्री है, Intraday फ्री है, ऑप्शन फ्री है, फ्यूचर फ्री है, हर कुछ आपको Zero Brokerage में ट्रेड होगा, कोई एडिशनल कॉस्ट नहीं है। एक दिन अगर गलती से आप ओवर ट्रेड कर भी लेते हो तो आपका पैकेट में ज़्यादा लोड नहीं पड़ेगा, ओनली सरकार का जो जीएसटी एसटीटी है वही दोगे। लेकिन यही चीज़ अगर कहीं और आप ओवर ट्रेड करोगे ना तो बर्बाद हो जाएगा, क्योंकि मैं देखा है इसका रिजल्ट। स्विंग trading वाले वीडियोस को देखो, इतना ताबड़तोड़ स्ट्रेटजी मैंने आपको दिया, उस स्ट्रेटजी को अगर आप ई मार्जिन के साथ कंबाइन करोगे ना तो जितना स्मॉल रिस्क मैंने आपको बताया वहां पे, उस स्मॉल लॉस का बदले में आपको बहुत बड़ा रिवॉर्ड मिलता है। तो जब आपके पास ऐसा ऑप्शन है तो इस चीज़ का फायदा क्यों नहीं उठाना। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके अकाउंट ओपन कर सकते हो। मिलते हैं किसी नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।
Investments in securities markets are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.